एक समस्या मेरे दिहान में बहुत ज्यादा आ रही है भी कि हमारा यूथ नश्य की तरह बहुत भाग रहा है आप लोग इसको फील करते हैं कि कर रहे हैं अपने हैं इसके बारे मैं कुछ करना चाहिए कि मैं काफी दिनों से सोच रहा हूं कि कुछ शहर के लोगों से मिलूं बात करूं कुछ करना चाहिए क्योंकि दुनिया की बहुत सारी कंट्रीज बरबाद हो गए कि हमारे देश के अंदर पंजाब करीब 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 कि यूथ एकदम मतलब है या नहीं है वहाँ पर सोचना पर रहा है तो एक समय था देश के अंदर देश की सीना में सबसे जादा फोज के अंदर नोजवान थे तो पंजाब के थे पंजाब रेजिमेंड का बहुत सम्मान था और बड़ी घबरहाट होती थी पंजाब रेज वहां से थोज में भी नुख कम जा रहा है और पंजाब मतलब बहुत अच्छी स्क नहीं है पंजाब के मेरा ऐसा मना है कि जो लोग नशा करते है न नशे के आधी हो जाते है उसके बाद प्र यह उपर वाला जो है न खाली हो जाता है उसके बाद फिर उनसे कुछी भी अधिर की बहुत प्रतिष्ठा है इंदोर एजूकेशन का हव है इंदोर सुचतायों के अंदर मॉडल है सारे दुनिया के अंदर इंदोर का नाम है मुझे डर लग रहा है कि यह इंदोर के नौजवान गलत दिशा में जो जा रहे हैं हूंकि इंदोर को आप लोग कितनी मे कितनी में नद करते हैं कि और आपको भी तकलिस तो यह कि कहीं इस प्रकार की घटना सुनते तो आपको भी दुप तो होता है ना हम लोग कितना कर रहे हैं इन दोर्टेंगे बुझे कल बहुत खतरनाक दिख रहा है इसलिए आज हम लोगों कुछ विचार करना चाहां मुझे नहीं बता, मैं अलग-अलग लोगों के साथ बचता हूँ, मैं थोड़ा सा spiritual भी हूँ, धर्मिक भी हूँ पूजा, पाठ, धर्म, ध्यान, जब इसमें सब नहीं आ सकते हैं, अपनोग सोचिये, मैं आज उत्तर नहीं चाह रहा हूँ, इस पे सोचिये कि हमें क्या करना चाहिए, सब लोग मिलकर कि हम कैसे यूथ को यहां से डाइवर्ट कर सके, कर स्ट्रक्टिव लाइन के तरह हूँ प्रिशाशन के लोगों के साथ भी बैठा था मैं अभी, आट-दर्स दिन पहले, मेरी उनसे बहुत ज़्यादा अपेक्षा नहीं है, कुछ बात है ऐसे ही जो समाज की, समाज के द्वारा ही नियंतरन करना चाहिए, ऐसा मैं सोचता हूँ